हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज यहाँ पर हम बात कर रहे हैं रेनॉल्ट कंपनी की Kwid कार की और वेरिएंट है RXL। तो ये बेस मॉडल में ही आता है और इसमें क्या-क्या Features मिलेंगे, क्या इसके Price रहने वाले हैं, वो सारी चीज़ इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखना। सबसे पहले अगर Price की बात करें तो एक्स शोरूम कीमत चार लाख निन्यानवे हज़ार रुपये देखने को आपको मिलेगी। बहुत कम कीमत में बहुत अच्छी कार आपको मिल जाती है और Features जो जो मिलेंगे वो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। अगर इसकी बात करें डिमेंशन और कैपेसिटी की तो लेंथ इसकी सैंतीस सौ इकतीस एम एम है, विड्थ है पंद्रह सौ उनासी एम एम, हाइट है चौदह सौ चौहत्तर एम एम और इस कार के अंदर वजन है छः सौ निन्यानवे के जी के समथिंग। तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाती हैं। अगर हम इसके इंजन की बात करें तो इंजन इसके अंदर 1.0 लीटर वाला इंजन मिलता है, नौ सौ निन्यानवे सीसी में। मैक्सिमम पावर सड़सठ पॉइंट आपको छः B H P power generate करता है पचपन सौ आर पी एम पर, और टॉर्क इक्यानवे एन एम पावर जनरेट करता है बयालीस सौ पचास आर पी एम पर। तीन सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर आपको मिलेगा। अगर ये लुक आगे से पीछे तक अगर आप देख रहे हैं और ऊपर नीचे अगर लुक देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। कम बजट की कार में काफ़ी अच्छा लुक हमें देखने को मिलता है। ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी ठीक ठाक मिल जाता है। अभी मैं दिखाऊंगा भी और आपको बताऊंगा भी। तो ये सारी चीज़ें आपको वीडियो के लास्ट तक देखने को मिलती रहेंगी। अगर स्टार्टिंग करें इसके लोगो से तो कुछ इस टाइप से लोगो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है रेनॉल्ट का, और यहाँ पर क्रोम का वर्क देखने को मिलेगा। अगर इससे ऊपर मॉडल में जाते हैं, यहाँ पर एलईडी डीआरएल इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा बेस मॉडल से ही, और यहाँ पर हेलोजन हेडलैम्प यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कुछ इस टाइप से। और नीचे की साइड में ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पर आपको एक सौ चौरासी एम एम का देखने को मिल जाएगा। ये भी काफ़ी अच्छा आ, हमें देखने को मिलता है, मेरे हिसाब से काफ़ी परफेक्ट है। ऊपर की साइड में वाइपर देखने को मिल जाता है कुछ इस टाइप से, और साइड में आपका, मैं आपको ये वाइपर है, एक ही वाइपर इस कार में मिलता है। साइड में आपका इंडिकेटर फेंडर पर आपको मिल जाएगा, क्लाइडिंग कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगी ब्लैक कलर में, ये इंडिकेटर है। और यहाँ पर व्हील कैप नहीं मिलते क्योंकि बेस मॉडल है, और ना एलॉय व्हील मिलते हैं, सिंपल व्हील मिलते हैं, लेकिन एक रेनॉल्ट का कैप मिल जाता है इस पर लगा हुआ। यहाँ पर ब्लैक कलर यानी कि डिफरेंट कलर में आपको रियर व्यू मिरर मिल जाते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा क्रोम का वर्क हुआ हुआ है। ये एसेसरी का पार्ट है, अलग से लगा हुआ है इसमें, जैसे कि आप डोर वाइज़र देख रहे हैं ये भी अलग से लगे हुए हैं, Kwid के ही हैं लगे हुए। तो ये सारी चीज़ है। और यहाँ से इसके इसके गेट को ओपन करते हैं, की से भी ओपन कर सकते हैं और सेंट्रल लॉकिंग भी है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर एक ही कलर में आपको पूरा गेट देखने को मिलेगा। पावर विंडो इसमें है नहीं, मैनुअल तरीके से ही विंडो को अप डाउन किया जा सकता है। और यहाँ पर कुछ स्पेस मिल जाता है, बोतल होल्डर का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। सीट की बात करें तो एडजस्टेबल सीट है, आगे पीछे इसको कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ सीट बेल्ट का ऑप्शन इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से सारी चीज़ परफेक्ट है। यहाँ पर दो फ्यूल टैंक और बूट स्पेस ओपन करने का ऑप्शन यहीं पर आपको देखने को मिल जाते हैं कुछ इस टाइप से। तो ये सारी प्रोफाइल है।
मेरे हिसाब से ये भी काफ़ी अच्छी प्रोफाइल है कि ड्राइवर के बिल्कुल पास में ही है। नीचे की साइड में तीन पैंडल, और जैसे कि यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं, इसे आगे पीछे अपनी आवश्यकता के अनुसार कर सकते हैं। और यहाँ से कुछ इस टाइप से लाइटों को सेट कर सकते हैं, यहाँ से हुड को ओपन कर सकते हैं और ये कुछ इस टाइप से आपका एसी बैंड आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर देखा जाए तो कुछ इस टाइप से ये लाइट यानी कि पासिंग लाइट, इंडिकेटर और लाइटों को जला सकते हैं। ये सारी चीज़ें इधर से होती हैं, इधर से वाइपर को आप चला सकते हैं। अगर यहाँ पर देखा जाए इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का तो यहाँ पर बैटरी है डाउन, रिनॉल्ट लिखा हुआ है और इसमें आपको मिलता है electronic multi trip meter, digital clock, digital odometer जैसे फंक्शन। स्पीड का भी मीटर देखने को मिलेगा। म्यूजिक के नाम पर कुछ है नहीं। एसी बैंड दो ऊपर की साइड में ये मिल जाते हैं, तो ये सारी चीज़ मिल जाती है। यहाँ पर Kwid लिखा हुआ है, एक एयरबैग इधर है और यहाँ पर एसी का ऑप्शन मिल जाता है। मैनुअल तरीके से ही रियर व्यू मिरर को सेट कर सकते हैं कुछ इस टाइप से, तो और इधर भी इसी टाइप से सेट कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से तो काफ़ी अच्छी प्रोफाइल यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये यहाँ पर रिनॉल्ट का लोगो, एयरबैग, हॉर्न, ये चीज़ मिल जाती है। एसी, हीटर, ये सारी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगी कुछ इस टाइप से। यहाँ से हम देखेंगे तो चला सकते हैं इसको। नीचे की साइड में देखा जाए तो 12 वोल्ट का आउटलेट भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और यहीं पर देखा जाए तो कुछ इस टाइप से सारी प्रोफाइल हमें देखने को मिलती है। गियर लीवर फाइव फॉरवर्ड एक रिवर्स में आपको देखने को मिलेगा। नीचे की साइड में अगर पीछे की साइड में देखा जाए तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर हैंड ब्रेक आपको मिल जाता है और ये सारी प्रोफाइल काफ़ी अच्छी प्रोफाइल यहाँ पर सीट बेल्ट कनेक्ट करने की मिल जाती है। ये आप एडजस्ट कर सकते हैं अपनी आवश्यकता अनुसार। और यहाँ पर लाइट का भी ऑप्शन मिल जाता है, सनवाइज़र मिल जाते हैं, लेकिन वैनिटी मिरर नहीं मिलते क्योंकि ये है base model, vanity mirror base model में नहीं आते। तो ये सारी चीज़ है। तो मेरे हिसाब से ये सारी प्रोफाइल जितनी भी मैंने आपको दिखाई, जैसे सीट बेल्ट इधर भी मिल जाती है, एडजस्टेबल सीट है, को ड्राइवर साइड वाली भी, तो ये सारी प्रोफाइल ठीक मिलती है। जिस हिसाब से ये छोटी कार है, बेस मॉडल है और Price भी कम है, उस हिसाब से सही है। मैनुअल तरीके से विंडो को अप डाउन आप कर सकते हैं अपनी आवश्यकता अनुसार। तो ये सारी चीज़ है। और आपका जो म्यूज़िक सिस्टम है वो अलग से इस कार के अंदर लग सकता है, तो ये चीज़ आप अलग से भी लगवा सकते हैं। और यहाँ पर अगर पीछे की साइड में देखें, दूसरी साइड में आकर, तो ये क्या-क्या मिलता है वो चीज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार फिर से। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं तो कुछ इस टाइप से सारी प्रोफाइल देखने को मिल जाती है। गेट की प्रोफाइल सेम है, इसमें कोई भी अंतर नहीं है दूसरे वाले गेट से। तो ये सारी चीज़ है। पीछे की साइड में देखते हैं ओपन करने के बाद, तो यहाँ पर भी पावर विंडो का कोई ऑप्शन मिलता ही नहीं है। और जो कोई भी कार में पावर विंडो का ऑप्शन मिलता है वो सबसे पहले दो फ्रंट डोर पर ही मिलता है। तो ये सब ये भी चीज़ है। और यहाँ पर देखेंगे तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर बोतल होल्डर का भी ऑप्शन नहीं मिलेगा इसके अंदर। और सीटें बेंच टाइप सीटें हैं यहाँ पर, सीट बेल्ट का ऑप्शन यहाँ पर भी हमें देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ है। और यहाँ पर अगर बैठ के भी देखेंगे तो भी काफ़ी अच्छी प्रोफाइल आएगी। लेग रूम काफ़ी ठीक है, मतलब कि जैसे छोटी कार है उस हिसाब से तो लेग रूम भी ठीक है, हेड रूम भी ठीक है, ये सारी चीज़ें। और यहाँ पर हैंडल मिल जाते हैं पकड़ कर बैठने के लिए, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। आगे तो नहीं मिलते लेकिन पीछे वाली सीटों पर मिल जाते हैं और स्पेस काफ़ी ठीक है।
अगर हम यहीं पर बात करें इसके सेफ्टी फीचर की, इसमें क्या क्या मिलता है, तो सेफ्टी फीचर के नाम पर ABS system, centre lock, power door lock और चाइल्ड सेफ्टी डोर लॉक, दो airbag, rear seat belt, traction control, ये सारी चीज़ें इसमें मिलती हैं। Crush sensor, engine check warning, EBD, electronic stable control और इसमें speed alert, speed sensing, auto door lock जैसे फंक्शन आपको देखने को मिल जाएंगे बेस मॉडल में ही। टायर प्रेशर मॉनिटर एक बहुत अच्छा सिस्टम है। अगर आपकी कार में किसी भी टायर में हवा कम है तो ये चीज़ ये आपको मीटर पर शो कर देगा, बीप बजना स्टार्ट हो जाएगा, ये सारी चीज़ें। अगर लाइट की बात करें तो लाइटों की प्रोफाइल भी काफ़ी सुंदर है। इस टाइप से एलईडी टाइप लाइट में ही ये बोली जाती हैं, तो कुछ इस टाइप से आ जाती हैं। और यहाँ पर एक रिवर्स लाइट एंड इंडिकेटर, पीछे वाले टायर के अंदर आपको डिस्क ब्रेक ना मिलकर ड्रम ब्रेक मिलेंगे और ये काफ़ी अच्छा टायर इसके अंदर एक सौ पैंसठ बाई सत्तर का आपको देखने को मिलेगा। टायर साइज जो है रिफ्लेक्टर है, रेनॉल्ट लिखा हुआ है, यहाँ पर क्रोम का वर्क है, यहाँ से आप की से भी इसको ओपन कर सकते हैं। Kwid है, रेनॉल्ट का लोगो है, ये सारी चीज़ें। और यहीं पर अगर देखा जाए तो ब्लैक कलर में काफ़ी हार्ड ये आपको देखने को मिलेगा जो बम्पर है, तो ये सारी चीज़ें। ऊपर आपको वाइपर देखने को नहीं मिलेगा, लाइट मिल जाती है, ना डिफॉगर मिलता है। अगर बूट स्पेस को ओपन करके देखें तो इस कार के अंदर काफ़ी बड़ा बूट स्पेस हमें देखने को मिल जाएगा। 200 लीटर प्लस का बूट स्पेस इस कार के अंदर मिलेगा, लगभग 260 लीटर के समथिंग मिल जाता है। ये सारी चीज़ इसमें आपको देखने को मिलेगी। मेरे हिसाब से काफ़ी परफेक्ट है। यहाँ पर आपको स्टेपनी का टायर, कुछ टूल्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे हिसाब से ये कार बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपकी रनिंग ज़्यादा नहीं है तो उस हिसाब से तो ये बिल्कुल ठीक है। और मैंने सारे Features इस कार के बता दिए, आप कैसे लगे आपको आप कमेंट करके बता सकते हैं। फिर आपको एक बार बताता हूँ इसके Price, एक्स शोरूम कीमत चार लाख निन्यानवे हज़ार रुपये और वहीं पर ऑन रोड कीमत आपको पाँच लाख चौंसठ हज़ार रुपये के समथिंग देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाती हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।